हेलो दोस्तो नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है यूटूब चैनल बजरंग एजूकेशन वल्ड में दोस्तो रिट लेवल फर्ष्ट की 30 मई को हाई कोरट में सुनवाई होगी बहुत से दोस्तों के मेरे पास कोमेंट्स आये थे कि क्या रिट लेवल फर्ष्ट की जो केस लिष्ट है वह अपडेट हो चुकी है जी यहां दोस्तो रिट लेवल फर्ष्ट की केस लिष्ट हो अपडेट हो चुकी है लेकिन दोस्तो एक बात जो चल रही है कि विकली केस लिष्ट में इसकी सुनवाई है वह नहीं दोस्तो इसकी केस लिष्ट है वो डेली क प्लाई फिल्ड और आप देख सकते हैं यहां पे 82 नमर पे महिंदर कुमार जाटो लिया एंड ओरस टेट अब राजस्तान ओरस यानि दोस्तों 82 नमर केस पर रिट लेवल फेश्ट की एवाई कोरट में सुनवाई होगी आप देख सकते हैं विनोद कुमार गुपता और बिक धर साहे और विग्यान साहे वकील है तो दोस्तो baseball केस पर इसकी सुनवाई होनी है और baseball केस नहींग केस can tell क्ने केस यह TP वकोई सी नहीं में केस नहीं है टो मेन केसमें ब्व कर लक्षाभ में केस में Narth Effczas में 25 का नंबर है वह तो आजा़एगा कोई दिकत नहीं है लेकिनन द दोस्तों यह साही लिखा हुआ है यह सभी केस जो अंतिम केस होता है उसके नीचे लिखा हुआ होता है आप देख सकते हैं यहां पर यह अन्य केस है और यह भी है वह विज्ञान साही और मेंदर साही जो वकील है उनके हैं आप देख सकते हैं यहां पर भी यही लिखा हुआ ह हेरिंग केस लिश्टेड इन विकली केस लिश्टेड डेट थाइस पांच दो जर अठारा तू एक छे दो जर अठारा विल कंटीनियू यानि दोस्तो हमारा जो केस है वो ब्यासी नमबर पर केस है और रिट तीस तारीक हो इसकी सुनाई है वो पुरी हो जाएगी तब तक दोस्तो वकीलों के डिटाल है वो खतम होनी बहुत जरूरी है नहीं तो दोस्तो रिट لेवल फैस्ट की जो कारेवाई है वे भी दोस्तो इसके आगे परभावित हो सकती है लेकिन दोस्तों तब तक है वो वकीलों के रिताल खतम हो जाएगी आज चीफ जिस्टिस जो है वो इस मामले में संग्यान ले रहे हैं और आज उनकी मीटिंग भी होने वाली है ऐसा दोस्तों तबीट आया था तो आज स्यामत्य की अकल तक पता चल जाएगा कि वकीलों के रिताल का क्या रहता है इस पर आगे जो भी जानकारी होगी दोस्तों मैं आप तक पहुंचाऊंगा धन्यवाद